गुड मॉनिंग बच्चो बच्चो आज हम आपको खरगोश की एक कहानी सुनाएंगे एक बार की बात है एक खरगोश जंगल में चहक रहा था खेल रहा था और खेलते खेलते अपनी मस्ती में वो भूल गया और जाकर के एक कुए में गिर गया और गिर कर के कुए में क्या कर लगा चिलाने लगा जोर जोर से उसकी आवाज सुनकर के उसके सभी दोस्त दोड़े चले आए उनको नाया गाए भालू टेडी बियर खरगोश गाए और यह बकरी शेर और बियर टाइगर ठीक है लोमडी और चीता साफ के सब दोड़े चले आए अपने दोस्त को बचाने के लिए हां बोलू बेटा कितने फुट गयरा है तो सभी दोस्तों ने मिलकर क्या कहा कि हमारे पास एक एक पुट हाँ मेरे पास भी एक खुट रसी है, सब ने मिलकर के उस रसी को जोड लिया और जोडने के बाद, सब ने फटा-फट रसी जोडने के बाद अपने दोस्त खर्गोश के लिए लटका दी और खरगोष ने रसी को पकड़ लिया और पकड़ के रसी के सहारे खरगोष बाहर आ गया तो इस तरह से देखा बच्चो आपने सभी दोस्त पिछी हो जाएंगे बिटा सभी तो खरगोश के कुल कितने दोस्त थे? कितने थे बटा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अगर खरगोश के 10 दोस्त ना होते तो 10 फुट गहरे कुए से रसी को निकालना मुश्किल हो जाता और खरगोश को बिचाना मुश्किल हो जाता तो देखा अपने बचों खरगोश जो है कितने फुट गहरे कुवे में गिरा था दस फुट गहरे कुवे में गिरा था और खरगोश के दोस्त कितने थे दस दोस्त है सभी दोस्तों के पास कितनी रसी थी हाँ, एक एक फुट रसी थी, कितनी रसी थी एक एक खूट तो टोटल मिला करके कितनी हो गई 10 खूट हो गई और कहरा कुआ 10 खूट था तो उसे बचा लिया गया